आज हम बनाएँगे चाय जो कि टपरी पे जैसी बिकती है, बिल्कुल वैसी ही बनेगी। हम दो कप पानी डालेंगे और इसमें उबाल आ जाने पे दो छोटा चम्मच चाय पत्ती डालेंगे, एक तेज पत्ता, तीन चार छोटी इलायची डालेंगे क्रश करके और एक छोटा चम्मच जितना अदरक डालेंगे। इसे दो मिनट तक हम बॉईल करेंगे ताकि जो चाय का फ्लेवर है वो बहुत ही अच्छा निखर के आए और चाय का कलर भी बहुत ही सुंदर हो। चूँकि मैं ये बड़े बर्तन में बना रही हूँ, इसलिए मैं इस पानी को ढक के दो मिनट के लिए उबलने के लिए रख रही हूँ। आप चाहें तो इसे बिना ढक्कन के भी उबाल सकते हैं। जब दो मिनट हो जाएँगे, लाइक आपको लगेगा कि चाय का कलर बहुत ही अच्छा आ गया है, जैसा कि आप अभी देख पा रहे हैं, तो हम इसमें तीन कप कच्चा दूध डालेंगे। दूध में आप बिना पानी मिक्स किया हुआ डालें ताकि जो चाय में फैट है वो अच्छे से जाए, तो चाय बहुत ही अच्छी बनती है। अब मैं इसमें चार छोटे चम्मच चीनी डाल रही हूँ। चीनी आप अपने टेस्ट की अकॉर्डिंग ही डालें और जब इसमें उबाल आ जाएगा उसके बाद हम इसे मध्यम आंच पर कुछ चार से पाँच मिनट तक उबाल लेंगे। बीच बीच में आप चाहें तो आंच को तेज कर सकते हैं ताकि ये चाय जल्दी से उबल के बन जाए। अब चाय ऑलमोस्ट रेडी है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि कलर भी काफ़ी अच्छा आ गया है। अगर आप बहुत ज़्यादा कड़क पीते हैं तो चाय पत्ती की मात्रा ज़्यादा डाल सकते हैं। अब हम चाय को छान लेंगे और आप इस चाय को एक बार ट्राई ज़रूर करें। जैसा कि आप देखते होंगे सुबह मॉर्निंग वॉक के टाइम पे कि रोड पे जो स्टॉल लगे होते हैं, टी स्टॉल, उसमें जो भीड़ होती है वो इसी चाय के लिए होती है। इसी टाइप से वो चाय बनाते हैं। कुछ चीज़ें हैं जो कि वो यूज़ करते हैं जिससे उनकी चाय बहुत ही अच्छी बनती है। लाइक वो जो दूध डालते हैं वो डायरेक्टली रॉ ही डालते हैं, पहले से उबाला हुआ नहीं डालते हैं। अगर Recipe पसंद आए तो आप लाइक कर सकते हैं। Thank you.